वीकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाले कोवरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजे अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम अमारी में ग्यारेक्टर जैनिवर को आफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी हो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उन्हों ने ब्रेक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में वो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइस था नेक्सिन में हम अमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है जिसका नाम है गाय यह भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था यह दोनों अलग-अलग फ्लोर उबर एक ही लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते उसे comfortable feel कराने के लिए जोक स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तब ही अचानक से लिफ बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था इन्होंने अलाम विग्रा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वर्क नहीं कर रहा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरी को नोटिस किया कैमेरे में वे विगरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी कहल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे सैटरेडे संडे और दो दीन की छुट्टी थी गाय ने जनिफर को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जनिफर ने कहा कि कभी-कभी ये लिफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है गाय को अचानक से आईडा आया कि लिफ्ट के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लिफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वो छुक कर जेनिफर को उपर की सिलिंग चेक करने के लिए कहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत राया कि आपर कुछ भी नहीं हुआ एक घंडा बीथ गया और जेनिफर रेलाइस करती है कि अब उसकी फ्लाइट उसने मिस कर दिया वो गुसा हो गे और सारी चीजों को गालिया देने लग गे उसे बैस लगी थी तो गाया ने उसे अपनी बॉटल दी जेनिफर उसका पाणी पिने से मना कर दिया पर गाय ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी wine की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मज़ाग में कहता है wine की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है जेनिवर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्ते हैं उसने विरबानी पी लिया था वो गाये को as a gesture एक चॉकलेट डे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते हैं अब इसके बाद और चार घंटे पीट गए थे उसे पी करना था पर गाये के सामने इस तरीके से टॉलेट करना उसे अजीब लगता है गाये ने फिर उसे एक बॉटल दी कहा कि एक नैचरल चीज़ है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लिए गयती हैं और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लिफ में जो ड्राइंग बनी थी उसी ड्राइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारी कोई भी girlfriend वेगराने है जो तुम अगर घर पर ना हो तो पुलिस को call करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे surprise देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों realize करते हैं कि वो कितने same है गाय ने फिर wine की bottle खोल ली time pass करने के लिए दोनों एक दूसरे की drawing बनाने लगते है गाय ने जैनिफर की बहुत ही अच्छे से drawing बनाई थी पर जैनिफर उसके एक funny से drawing बनाती है जैनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो picture बनाई इसे में मेरी profile picture रहूंगी बाते करते करते खाने पर discuss करने लग गये तुमने भुगे थे तो जैनिफर ने कहा कि subject हम change करते है अलग-अलग topic पर discuss करते हुए एक दुसरे के partner के साथ crazy story बताने लग जाते है जैनिफर गहती है कि एक बार में मेरी boyfriend के साथ library में intimate हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरी एक cover करती है हम एक बार drive उपर गए थे वही पर intimate हुए थे यह सब बताते हुए उसे जैनिफर के लिए feelings आ गए जैनिफर को भी इससे कोई भी problem नहीं था फिरे दोनों यही पर intimate हो जाते है इंटिमेट होने के बाद गाई ने जैनिफर से गा यह तुमारे प्यार में पढ़ सकता हो यह पाद जैनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो उसे कहती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना जाती थी गाई को इस बात ने बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचूत एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवेल चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फोटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जुट कहा था किसी building में accountant है उसने convince किया कि सब कुछ मैंने plan किया था वो Jennifer के साथ एक दूसरे को जानने के लिए chance चाता था वो चाता था कि Jennifer उसे पहचाने इसी वज़स उसने सब कुछ किया था वो अपने pocket से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूँगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगतना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बन कर दिया जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दिया पर गाये उसे पकड़ लिया जेनिफर स्टगल करते हो लिफ्ट की की को मार देती है और इस वज़े से तूट गई थी अब एक्चॉल में इस लिफ्ट में फ अच्छा प्लेन था यहाल इफ में हमारे बीच में कोई भी क्षैक्सन नहीं था तो यूवी दूसरे को जान पाए हम्री पूरी रिलेशन्शिप इस लिफ में हो गे हम उसमें सीगार, लाइटर और एक कटर है गुसे में गाये ने लिफ्ट का एक लाइट तोड़ दिया फिर उसे आइडिया आता है कि या लाइट बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के पॉटल से उसने छट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिवर से कहता है कि तुम मुझे सपोर्ट दो मैं उपर जाकर इस लिफ्ट को खोल दूँगा जैनिवर उस पर बिलियू नहीं करती कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुमें उपन कर दूँगी गाय को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जैनिवर ने गई वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंट किया मैं तुमें धोका क्यों दूँगी गाय भी फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जैनिवर उपर आके उपर आने के बाद जैनिवर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रस्सी बनाकर उपर वो आ जाता है जेनिफर जरा जादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़नी वाली थी तब नीचे से गाय आया और उसे पकड़ कर फिर से लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशिस हो गया और जेनिफर होश में आ गई गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कुशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है ये सब वर्क नहीं करेगा हमने बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जेनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पेर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुमें सब कुश अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटकोस ने का तुम सब कुश अब कनफेस कर दो अगर गाय ने इसा नहीं किया तो जैनिफर उसे बहुत ही बुरी तरीके से हर्ट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जैनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यो गाय कहता है कि मैं हर रोज तुमें देखता था तुम बहुत ही ब्यूटीफूल थी पर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुमें अप्रोच नहीं कर पाता मैं हमेशा से सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक्चॉल मैं एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुमें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्सिरंट हो गया उस पर चार्ज़ेस लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो सिक्स मन्स में वो बहार आ गया पर बहार आने के बाद उसे कोई भी काम नहीं मिलता था स्लोली स्लोली उसके फाइनाशल सिचुएशन खराब हो गे और उसे सिक्रिटी गार्ड का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी ओल्ड लाइफ को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लैन किया निक्सिन में हम देखते हैं कि मैट के साथ काम करने वाला सेक्रिटी गार्ड ये अपनी गल्फरेंड को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो चुट्टी ली थी वो वापस आने नहीं वाला था पर गल्फरेंड को यहाँ लेकर आया वो रोडिस करता है कि गाय आसपास कहीं भी नहीं है उसने कैमेरे में जेनिफर और गाय को लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी हेल्प करने के लिए पहुँच गया फ्रेन आया और लिफ को ओपन करने की कोशिश करता है पर यह सिर्फ थोड़ी सी ओपन हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस जाता है तभी गाय जेनिफर पर हमला करकर उसे बेहुच कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बॉड़ी रख देता है जेनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में डाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोटिस किया वो इसके बॉइफरेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड ज़ला सस्पिशेस होकर यहां से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार ढालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो ली कर गया वो थ्रेश के अन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जेनिफर की बॉड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंग खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गी और आगे चलीगी उसने पीछे देखा तो गाए अब भी जिन्दा था वो बहुत जादा गुस्सा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को इडिस बिट में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डाल दिया इसे के साथ ये मूवी एंड हो गए अगर आपको ये वीडियो अच लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आते रहे तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इटिवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया